दुनिया को रंग बेरंगे सपने दिखाने वाले फिल्म और टेलविजन इंडस्ट्री के सेटिंग वर्कर्स, स्पॉर्ट बोईज, लाइट मैं, मेक अप आर्टेस्ट, जूनियर आर्टेस्ट, सपोर्ट स्टाफ, टेक्निशन्स को अब मिलेगा अपने सपनों का घर. इस ड्रीम प्रोजेक्ट का नाम है चित्रपट जनक दादा साहिव वाल के कौाउपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी. अगर आप फिल्म या टीवी इंडस्ट्री से जुड़े हैं और आसान बैंक किष्टों में बेहद खिफायती दाम पर अपना घर लेना चाहते हैं तो ये फिल्म आपके लिए है. लाइट, कैमरा और घर चित्रपट जनक दादा साहिव वाल के कौाउपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी कहां बन रही है? शेलू में सिने कर्मचारियों के लिए टाउन्शिप बनने जा रही है. बदलापूर नेरल के पास सेंट्रल रेलवे लाइन पर शेलू में तेजी से आकार ले रही है चित्रपट जनक दादा साहिव वाल के कौाउपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी. शेलू बहुत जल्द प्राइम एरिया बनने जा रहा है और तेज रफ़तार से डिवलप्मेंट हो रहा है और ये सोसाइटी शेलू रेलवे स्टेशन से लगभग 200 मीटर की दूरी पर बन रही है. इसका लाब किसे मिलेगा? इस योजना में परिवार की महिला सदस्य के नाम पर ही घर खरीदा जाएगा. अगर परिवार में कोई महिला नहीं है तो ऐसे अविवाहिक तलाकशुदा पुरुष या महिला को अपने नाम पर घर मिल सकता है. सदस्य या उसके परिवार के नाम पर कोई दूसरा घर नहीं होना चाहिए और उनकी वार्शिक आयत तीन लाक रुपे से अधिक नहीं होनी चाहिए. कितना सस्ता होगा ये घर और किराये के घर से इस अपने घर में कैसे जाएंगे हम? प्रधान मंतरी आवाज यूजना के इस घर की कीमत मार्केट प्राइस से करीब 40 प्रतिशत कम है. वन बी एज के फ्लैट की कीमत 15 लाक रुपे है लेकिन आपको GST समेत सब खर्च मिलाकर ये घर सिर्फ साड़े 12 लाक में मिलेगा. क्योंकि केंदर सरकार से 1.5 लाक रुपे और राज सरकार से 1 लाक रुपे की सबसीडी मिल रही है. यानि आपको कुल 2.5 लाक रुपे की सबसीडी मिलेगी. प्राइविट बिल्डर के बनाए घर बर 6 प्रतिशत स्टैंप डूटी लगती है. कुल मिलाके तकरीबन 90 हजार रुपे. जबकि प्रधान मंत्री आवास योजना के घरों के लिए स्टैंप डूटी है सिर्फ एक हजार रुपे. हुआ न, 89 हजार रुपियों का सीधा फाइदा? कई बैंकों से होम लोन आसानी से मिल जाएगा. वो भी बेहद किफायती EMI पर. EMI तकरीबन मुंबई में घर के किराए के बराबर आएगी. घर के अंदर और बाहर क्या क्या सुविधाएं होगी? 320.64 स्क्वेर फीट कार्पिट एरिया के घर में बढ़िया क्वालिटी की फ्लोरिंग होगी और परियाप मात्रा में पानी की सुविधा एवं सनिटरी सुविधा होगी. डूब विलर पाकिंग के लिए परियाप जगे होगी. 16 मंजिल की इमारत में फायर फाइटिंग की हर सुविधा होगी. हर बिल्डिंग में परियाप लिफ्ट होगी. सीवरेस ट्रीटमेंट प्लांट और विजली के लिए सब स्टेशन भी बनाया जाएगा हाइटेक और बेस्ट मोनोलिथिक कंस्ट्रक्शन से मजबूत भूकम प्रतिरोधी घर बनाया जाएगे अस्पतार, स्कूल, बाजार, मौल जैसी सुविधाओं के लिए जमीन आरक्षित की गई है हमें कब तक घर मिल जाएगा? करीब 24 महीने में फेजवाईस घर बनकर तयार हो जाएगे और आप खुशी-खुशी ग्री प्रवेश कर सकेंगे इस योजना के प्रथम चरण में 522 आवासों का निर्मान किया जा रहा है मुंबई के किसी दूर के सबब से गोरेगाउं फिल्म सिटी पहुँचने में लगभग उतना ही समय लगता है जितना की शेलू से सेंटरल लाइन से करजद खोपोली तक की हर फास्ट लोकल शेलू स्टेशन पर रुखती है नैशनल हाईवेश 76 बदलापूर अंबरनाथ कल्यान और ठाने को अच्छी कनेक्टिविटी प्रदान करता है बदलापूर मिट्रो शुरू होने के बाद सफर और भी आसान हो जाएगा प्रस्तावित गोरेगाउ मुलूंट लिंक रोड तकरीबन दो साल में पूरा होने के बाद फिल्म सिटी से शेलू लगभग एक घंटे में पहुँच सकेंगे हम इस घर के लिए कैसे अपलाई कर सकते हैं रेडी मॉडल हाउस देखने के लिए हम आपको आमंत्रित करते हैं फेटरेशन ओफ वेस्टन इंडिया सिने एम्पलॉईज या आपकी यूनियन में आज ही संपर्क करें पता 113, कार्थी कॉम्पलेक्स, वीरादेशाई रोड, अंधेरी वेस्ट, मुंबई, 4-00-05-3 ये घर बाहर से है हमारे मजबूत इरादों की तरह है और अंदर से खुबसूरत है आपके परिवार के प्यार की तरह है चित्रपट जनक डादा साहेव वाल के कोपरेटिव हाउसिंग सुसाइटी लिमिटेड शेलू